Hello everyone, I hope you are doing fine and staying hydrated. तो मैंने आज ये छोटी सी वीडियो इसीलिए डाली है क्योंकि काफ़ी लोग ना आ, मुझे मैसेजेस कर रहे थे और मैंने बाकी प्लेटफॉर्म्स पे भी देखा कि बच्चे ना काफ़ी डीमोटिवेटेड ऐसा फील कर रहे थे कि हमारा पेपर अच्छा नहीं गया, खासकर जीए के लिए कि हमसे बने ही नहीं सवाल, नौ दस आठ ऐसे अटैम्प्ट है हमारे। तो यार इवन मुझे पर्सनल मैसेजेस भी किए काफ़ी लोगों ने, मैंने देखा। तो हाँ, जीए क्योंकि वहाँ टफ थी, तो अगर आपसे नहीं बना वो किसी से नहीं बनेगा और उसकी सेक्शनल बहुत कम जाएगी, उसकी आपको कोई टेंशन नहीं लेनी है उसकी। और बाकी ये मैंने एक और जगह देखा तो उधर भी एक मैम ने एनालिसिस दिया था अपना, बट उन्होंने सेक्शनल नहीं बताया था, बट उनका भी पेपर कुछ ज़्यादा अच्छा रहा नहीं, तो वो भी काफ़ी लो फील करी। तो मुझे ऐसा लगा कि इतनी मेहनत कर रहे हैं जो लोग, तो ऐसा नहीं है कि उनकी मेहनत में कुछ कमी रह रही है, ऐसा कुछ नहीं है। वो उस पॉइंट की बात होती है कि आप उस मोमेंट में आ, मतलब आपको वो आंसर जो है वो क्लिक हुआ या नहीं हुआ। इवन मेरे भी काफ़ी सारे सवाल गलत होंगे, तो ऐसा नहीं है कि मैंने पूरा सही किया, मेरे भी गलत है, बट ठीक है, हम उसको सोच के हम कितना ही अपना टाइम वेस्ट कर सकते हैं। देखो टाइम वेस्ट करने से कोई मतलब नहीं है ना, आगे वाले चांस हमें देखने हैं। अब हमारा परसों SBI लगा हुआ है, हमें देखना ये है कि हम SBI में हम अपने आप को कैसे बेहतर बना सकते हैं, कैसे हम बेहतर परफॉर्मेंस अपनी दे सकते हैं। हमने ये सोचना है, हमने ये नहीं सोचना है कि हमने आरआरबी में क्या किया, आरआरबी से हमें सीख लेनी है। तो बस मुझे यही कहना था कि आप डीमोटिवेट वाली जो फीलिंग होती है ना, उसको हटा दो। अभी दो दिन हैं, दो दिन बढ़िया आप अपनी जो भी आपका सोर्स है वहाँ से रिवाइज़ करो, नए सोर्सेज को मत छुओ। मैं फिर वही बोलूँगी, मत छुओ। और SBI की जो जीए आती है वो डुएबल आती है, आप आराम से कर लोगे, इतनी टफ नहीं आती है। लास्ट ईयर भी मतलब आपने देखा होगा आरआरबी टफ आया था, बट जो SBI का जीए था वो ठीक ठाक आया था। तो ऐसा नहीं है कि SBI भी आपको ऐसा झटका देगा, तो SBI धोखा नहीं देगा, अच्छे खासे सवाल आ जाएंगे अगर आपने सही सही पढ़ा होगा। और उस मोमेंट पे अगर आप पेशेंटली आपने क्वेश्चन को आप पढ़ोगे, अगर आप ये देख लोगे, प्रेशर अगर हैंडल कर लोगे आप, अगर आपके ऊपर प्रेशर नहीं होगा तो आप कर ले जाओगे, नहीं तो आता जाता सवाल आप गलत कर दोगे, क्योंकि काफ़ी लोगों ने तो आते जाते सवाल आरआरबी में गलत कर दिए हैं। तो ये चीज़ ना हो, उसका आप थोड़ा सा ध्यान रखना। और एक और चीज़ ऐड करना चाहती हूँ यहाँ पर कि जैसे ही जीए का सेक्शन ख़त्म होगा उसके बाद नेक्स्ट सेक्शन आ जाएगा। तो आप आपने ये नहीं देखना है कि आपने पिछले सेक्शन में क्या किया, आपने ये देखना है कि आप, आप इस सेक्शन में कैसे अटैम्प्ट करने वाले हो। जैसे ही आप नेक्स्ट सेक्शन में जाओगे आपने उस सेक्शन को देखना है, क्योंकि ये मेरे साथ लास्ट ईयर हुआ था। मैंने ibps po mains में रीजनिंग में सिर्फ छः सवाल किए थे और मुझसे हुआ ही नहीं था, मैं पज़ल में अटक गई थी। तो ये ना आगे वाले जो भी सेक्शन खुले, मैं बस यही सोचती रही कि अरे मेरा तो पेपर ही नहीं निकलेगा, मैं करके क्या ही कर लूँगी। But at the end of the day हुआ क्या, जब रिज़ल्ट आया तो आ, मेरा मेंस निकला, बट मेंस निकला ऐसा कि बिल्कुल बॉर्डर पे निकला। तो अगर मैं उस टाइम पे अपना पेशेंस रखती और मैं अपनी स्पीड मेंटेन करी हुई होती तो मेरे काफ़ी अच्छे मार्क्स आ जाते। और इतना मतलब कम मेरा स्कोर नहीं रहता। तो बस यही चीज़ मैं आपको कहूँगी कि आप पेशेंटली पेपर को देखना, उसको करना, हर सेक्शन को जो भी टाइम अलॉट किया गया है उस सेक्शन को वहीं पर छोड़कर अगले अगले सेक्शन का जो भी टाइम स्टार्ट होगा तो वहाँ से आपको अगले सेक्शन के बारे में सोचना है, ना कि पीछे। And all the very best for your exam. और मेरा जो शिफ्ट है वो सेकंड शिफ्ट है, तो जिनका भी सेकंड शिफ्ट है तो बताइएगा कि आपका पेपर कैसा गया। और बाकी देखते हैं कितना अटेम्प्ट कर पाते हैं हम और कैसा आता है पेपर। ये I hope आपको थोड़ी बहुत पॉजिटिव वाइब्स मिली होंगी इस वीडियो से। एंड अपनी जो मेहनत है उस पर बिल्कुल डाउट मत रखो, आप कॉन्फिडेंस लाओ, जितना भी है आपको कॉन्फिडेंस का खेल है, प्रेशर मत बिल्डअप होने दो। और बस इतना ही कहना था। एंड सबने बहुत मेहनत की है तो होपफुली सबका एग्ज़ाम बहुत अच्छा जाएगा और जो भी डिज़र्विंग कैंडिडेट होगा वो सिलेक्शन ले जाएगा। Just keep preparing and have positive vibes around you. Negativity को दूर रखो, क्योंकि काफ़ी लोग तो बस उनका काम ही ये होता है कि उनको नेगेटिव कमेंट्स करना है और चार पांच लोगों को डिस्ट्रैक्ट करना है। तो ऐसे डिस्ट्रैक्शन से आपको दूर रहना है और बस अपने काम पे फोकस रखना है, अपनी पढ़ाई पर फोकस रखना है।
एंड थोड़ी सी पॉजिटिविटी आपने मुझे भी सेंड करनी है, क्योंकि मुझे भी उतनी ही ज़रूरत है जितनी आप लोगों को ज़रूरत है। एंड uh, बस अब देखते हैं एग्ज़ाम में क्या होगा।
And all the very best, bye.